हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग CT fan के बारे में जानेंगे, उसके checkpoints के बारे में जानेंगे। जो cooling tower में जो फ़ैन लगा रहता है वही फ़ैन है जिसको CT fan भी बोला जाता है। उसके checkpoints के बारे में जानेंगे कि महीने में क्या-क्या चेक हम लोग को करना चाहिए एक बार। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और चैनल का मेंबरशिप नहीं लिया तो अभी तुरंत जाके मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। ये एक cooling tower का फ़ैन है, जिनको नहीं पता उनको जानना बहुत ज़रूरी है। एक CT fan रहता है जो कि पानी को ठंडा किया जाता है, जिससे वो फ़ैन है ये, इसको CT fan भी बोला जाता है। ये cooling tower में लगा हुआ रहता है। तो इस पे क्या-क्या checkpoints हम लोग को महीने में एक बार चेक करना है। सबसे पहला पॉइंट, इसके कपलिंग को आप लोगों को चेक करना है। इसमें देखिए यहाँ पे एक हमारे यहाँ पिन बुश कपलिंग लगा हुआ है। आपके पास जो भी कपलिंग लगा रहे हैं उस कपलिंग को महीने में एक बार उसका टाइटनेस चेक कीजिए। पिन बुश कपलिंग है तो उसका बुश वगैरह आपको चेक करना होगा टाइमली। और उसका
यू क्लैम्प को आप लोगों को रेगुलर टाइट करना चाहिए। यू क्लैम्प को क्रॉस वाइज हमेशा टाइट कीजिए, अगर नहीं टाइट करोगे क्रॉस वाइज तो।
ब्लेड का जो डिग्री है वो डिग्री चेंज हो सकता है। सेंटर का बोल्ट को टाइट करना है। इम्पेलर के सेंटर में एक बोल्ट लगा हुआ है, उस बोल्ट को भी आप लोगों को महीने में एक बार टाइट करना है। और सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट, इसका एंगल को सेट करने जानना चाहिए आप लोगों को। इसका एंगल को किस डायरेक्शन में सेट किया जाता है, कितने डिग्री में सेट किया जाता है। तो इसके एंगल को टेन डिग्री में सेट करना पड़ता है, प्लस टेन डिग्री में। और इसका एक तरीका है इसको सेट करने का। जो ब्लेड का एंड पॉइंट है, एंड पॉइंट से हंड्रेड एम एम का मार्किंग करना है आप लोगों को, और उसी मार्किंग के ऊपर एंगल प्रोटेक्टर को रख के और इसका डिग्री को चेक करना है। प्लस टेन डिग्री में रखना है बार बार। इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन होते हैं सब कि माइनस रखना है कि प्लस रखना है। तो प्लस टेन डिग्री में आप लोगों को रखना है, माइनस में नहीं रखना है इसको। माइनस में रखोगे तो एयर का फ्लो उल्टा चल जाएगा। कभी भी cooling tower का हवा जो रहता है वो बाहर की ओर फेंकता है। अगर माइनस में सेट कर दोगे तो उसका एयर नीचे की ओर फेंक सकता है। तो इसीलिए हमेशा प्लस में सेट करना है एंगल प्रोटेक्टर में देख के। इस डायरेक्शन में अभी जो देख रहे हैं ये प्लस की ओर कांटा है, ठीक है। तो आपको हमेशा प्लस की ओर करना है, माइनस की ओर नहीं सेट करना है। ये माइनस की ओर जा रहा है अभी कांटा, तो प्लस टेन में सेट करना है। हमारे यहाँ मैनुअल में है, आपके वहाँ मैनुअल में अगर फाइव होता है, सिक्स होता है, सेवन होता है तो उस हिसाब से सेट कर सकते हैं, बट प्लस में ही होगा, इसको हमेशा याद रखना है। और प्लस टेन जो होता है वो एकदम एक्यूरेट है। यहाँ लाइनिंग करना है आप लोगों को, ब्लेड के एंड पॉइंट से हंड्रेड एम एम का मार्किंग कर लीजिए और उसी मार्किंग में आपको एंगल प्रोटेक्टर को रख के और उसका डिग्री को सेट करना है आप लोगों को। इस चीज़ को ध्यान रखना है हमेशा।
और क्या पॉइंट को देखना आप लोगों को, यू क्लैम्प का बताया मैंने, यू क्लैम्प को हमेशा क्रॉस वाइज टाइट करना है। कभी भी एंगल प्रोटेक्टर को रखने के बाद जब आप उसको यू क्लैम्प को टाइट करो तो क्रॉस वाइज आपको यू क्लैम्प को टाइट करना है। और ये जो सेंटर का बोल्ट देख रहे हैं इसको आपको टाइट करना है महीने में एक बार। वो लूज हो सकता है वाइब्रेशन के वजह से और इसका बैलेंसिंग भी आउट हो सकता है, तो उसको आप लोगों को हर एक बार महीने में एक बार ज़रूर टाइटनेस करें। यू क्लैम्प का जो मैंने बताया उसको क्रॉस वाइज टाइट करना है। क्रॉस वाइज अगर नहीं टाइट करोगे, एक साइड का सोचिए यू क्लैम्प को आपने टाइट कर दिया, फिर दूसरे साइड का टाइट करने जा रहे हो, तो इससे क्या होगा, उसका डिग्री जो है, जो टेन डिग्री में आपने सेट किया वो गड़बड़ हो सकता है, वो सिक्स डिग्री हो सकता है, इलेवन डिग्री में चल जाएगा। तो इसीलिए एंगल प्रोटेक्टर को रख के जो मैंने बताया ब्लेड का एंड पॉइंट से आपको हंड्रेड एम एम मेजर करके वहाँ पे रख के उसके बाद ही यू क्लैम्प को टाइट करना है, ठीक है। ब्लेड का क्रैकनेस चेक, चेक करना है। ब्लेड में क्रैक हो जाता है बीच में, देखिए आपको एरो मार्क में दिख रहा होगा, वो क्रैक अगर दिखे तो उस ब्लेड को चेंज कर देना है। ब्लेड को इसलिए चेंज करना है कि वो ब्लेड का जो बैलेंस है वो आउट हो जाएगा और आपका वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा होगा cooling tower के आपके फैन में। तो कभी भी अगर कोई भी ब्लेड आपको क्रैक दिखे तो उस ब्लेड को रिप्लेस कर दीजिए। इसका एक एक ब्लेड रिप्लेस होता है, रिप्लेसमेंट का भी नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा। और इसका लुब्रिकेशन ऑयल को चेक करना आप लोगों को। ये जो पाइप लाइन देख रहे हैं ये लुब्रिकेशन ऑयल का इनलेट है। इस लुब्रिकेशन ऑयल का पाइप का थ्रू ऑयल जाता है गियर बॉक्स के अंदर में। तो लुब्रिकेशन ऑयल का लेवल आप लोगों का सही होना चाहिए। ये जो पाइप दिख रहा है आप लोगों को, ये लुब्रिकेशन ऑयल का पाइप है। तो ये जो जो check points मैंने बताया बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इसका, इसको कॉपी में नोट कर लीजिए और महीने में एक बार ज़रूर चेक कीजिए। इससे क्या होगा, आपका जो इक्विपमेंट है, cooling tower का जो फैन है, उसका लाइफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो हमेशा क्या करना है, ब्लेड का यू क्लैम्प को रेगुलर टाइट करना है, एंगल प्रोटेक्टर को सेट करके जितना डिग्री में सेट करना है, हमेशा प्लस में होता है। इसमें बहुत कन्फ्यूजन होते हैं सब कि प्लस है कि माइनस है। हमेशा प्लस में सेट करना है। यहाँ हमारे यहाँ प्लस टेन डिग्री में सेट किया जाता है, आपके मैनुअल में हो सकता है सेवन में हो, सिक्स में हो, बट प्लस में ही होगा। प्लस में सेट रख के और यू क्लैम्प को क्रॉस वाइज टाइट करना है, हमेशा एक साइड नहीं टाइट करना। कभी भी कोई भी इक्विपमेंट को बेस भी टाइट कीजिए तो उसको क्रॉस वाइज टाइट किया जाता है। इसको हमेशा याद रखना है आप लोगों को। सेंटर के बोल्ट को टाइट करना है। ब्लेड अगर क्रैक है तो ब्लेड क्रैक है तो उसको रिप्लेस कर दीजिए, वो आपका जो फैन है उसका बैलेंस को आउट कर देगा पूरा, क्योंकि क्रैक होने के बाद वो ब्लेड हल्का सा झुक जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, अनबैलेंसिंग हो जाता है और वाइब्रेशन बहुत ज़्यादा स्टार्ट हो जाएगा।
गियर बॉक्स का बेस बोल्ट को रेगुलर टाइट करना है महीने में एक बार। ये हर एक महीने में मंथली चेक पॉइंट्स इसको बना लीजिए आप लोग, इसका एक डॉक्यूमेंट्स बना लीजिए और महीने में जो जो चेक पॉइंट्स मैंने बताया उसको आप लोगों को रेगुलर चेक करना है। कपलिंग चेक करना है, पिन बूश है तो बूश चेक करना है, alignment चेक करना है, ब्लेड का क्रैकनेस चेक करना है, यू क्लैम्प को रेगुलर टाइट करना है, सेंटर के बोल्ट को टाइट कीजिए और गियर बॉक्स के जो बेस बोल्ट है उसको आप लोगों को रेगुलर टाइट करते रहना है। ये पॉइंट को नोट कर लीजिए और इसका एक डॉक्यूमेंट्स बना लीजिए। लुब्रिकेशन ऑयल का लेवल भी आप लोगों को चेक करना है और जो कैटेगरी का ऑयल लगता है उसी को आप लोगों को डालना है। हमारे यहाँ पे इसमें इस गियर बॉक्स में 220 का ऑयल लगता है, आपके वहाँ मैनुअल में मिल जाएगा आप लोगों को कि कौन सा कैटेगरी का आप लोगों को लुब्रिकेशन ऑयल यूज करना है, तो उसी कैटेगरी का लुब्रिकेशन ऑयल आप लोगों को यूज करना है, अलग मत कर दीजिएगा। बहुत सारे में डेढ़ सौ के भी लगते हैं, वन फिफ्टी का सर्वो वन फिफ्टी, कहीं पे सर्वो टू ट्वेंटी। तो जो लुब्रिकेशन ऑयल आपके वहाँ पे मैनुअल में हो उसी को आप लोगों को यूज करना है अपने गियर बॉक्स में। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, नहीं तो गियर का जो क्लियरेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा आपने अगर गलत लुब्रिकेशन ऑयल डाल दिया उस पर। तो लुब्रिकेशन ऑयल जो भी आपके मैनुअल में लिखे रहे वही लुब्रिकेशन ऑयल डालिए। सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसमें एंगल सेट करना। हर एक ब्लेड का जो एंगल है वो सही होना चाहिए, सही डिग्री में होना चाहिए। प्लस टेन रख रहे हैं तो सब प्लस टेन में होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगर इस वीडियो से आप लोगों को कुछ भी नॉलेज मिला है तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और चैनल का मेंबरशिप नहीं लिया तो अभी तुरंत जाके ज्वाइन कर लीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।